हेलो दोस्तों, मैं Ajay Yadav एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ आज की हमारी poetry के सेगमेंट में। और आज की इस poetry का सेगमेंट का टाइटल है Minatton Wali Mohabbat. जी हाँ दोस्तों, actually it's a story in the form of a poetry. जब आपको किसी से प्यार हो जाए और आप उससे मिन्नतें करो कि बदले में वो भी आपसे इश्क करे, उसे आपसे मोहब्बत तो ना हो पर आपकी मिन्नतें उसे पसंद आ जाए और वो आपको हाँ बोल दे, तो इसे मैंने कहा है Minatton Wali Mohabbat. तो वो मेरा पहली नज़र का प्यार था और मैं उसकी मिन्नतों वाली मोहब्बत। वो मेरा हर से गुलजार था, वो मेरा हर से गुलजार था और मैं उसकी मिन्नतों वाली बगावत। उसने मुझे हाँ कह दिया, उसने मुझे हाँ कह दिया, मुझे लगा मैं उसका हकदार हो गया, शायद उसे भी मुझसे प्यार हो गया। पहले तो हमारे नाम में भी हमारी हाँ होती थी, पहले तो हमारी नाम में भी हमारी हाँ होती थी और हमारी परेशानियाँ बड़े प्यार से बयां होती थी। वो बात करती थी किसी से, वो बात करती थी किसी से, मैं जलता था, मेरी मोहब्बत थी यार, इतना तो हक बनता था। जब तक एक तरफा थी मोहब्बत, दामन साफ था उसका, जब तक एक तरफा थी मोहब्बत, दामन साफ था उसका, अब तो हर गली मोहल्ले उतरा नकाब था उसका। सबके साथ हंसती थी, बस मुझको ही रुलाती थी, एक सच पूछो तो हज़ार झूठ बताती थी। पर सच कहूँ तो ऐसा नहीं है, ये सिर्फ मुझे ही दिख रहा था, मेरी आंखों पे था शक का पर्दा और मैं उसे अंधा लिख रहा था। तो चलो इस कहानी को उसके तरफ से सुनाता हूँ, मिन्नतों वाली मोहब्बत से वापस मिन्नतों पे आता हूँ। उसने मुझे हाँ कह दिया, उसने मुझे हाँ कह दिया, मुझे लगा मैं उसका हकदार हो गया। घाटा मुनाफा सोचने लगा, प्यार ना हुआ सला व्यापार हो गया। फिर से एक आशिक ने मोहब्बत को बदनाम कर दिया, इश्क का बेईमान चेहरा फिर से सरेआम कर दिया। सिर्फ मुझसे बातें किया कर मेरी मोहब्बत है तू, सिर्फ मुझसे बातें किया कर मेरी मोहब्बत है तू, पहले करती थी अब मत किया कर मेरी मोहब्बत है तू। लड़के आवारा होते हैं इनसे ना मिलाकर, लड़के आवारा होते हैं इनसे ना मिलाकर, अगर कुछ करना है तो पहले पूछ तो लिया कर। तेरी कज़न्स का फ़ोन हमेशा रात में ही क्यों आता है, और कुंडी ना खड़काओ राजा, ऐसी कॉलर ट्यून कौन लगाता। पर सच कहूँ तो मानता उसे खुदा भी था और महबूब भी, पर ना मैंने कभी उसकी इबादत की और ना कभी मैंने उससे मोहब्बत की। पता नहीं ऐसा कौन सा गुनाह किया था, ना वो मुझे कैदी बना रही थी और ना ही मुझे जमानत दे रही थी। मेरे सवालों से कुछ इस तरह परेशान हो गई, मेरे सवालों से कुछ इस तरह परेशान हो गई, मिन्नतों से जो मांगी थी मोहब्बत फिर से अनजान हो गई। वो शायद मुझे माफ़ भी कर दे, पर मैं खुद को कैसे माफ़ करूँगा। पानी से लगाया है पानी में दाग, उसे पानी से कैसे साफ़ करूँगा। कि thank you दोस्तों।